दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो बहुत ही खास वीडियो है, क्योंकि यह एक ऐसा वीडियो है जिसमें आपने हजारों युद्धों के बारे में सुना होगा, क्योंकि बहुत से इतिहास में युद्ध हुए हैं, लेकिन यह एकमात्र ऐसा युद्ध था जो इंसानों और पक्षियों के बीच में लड़ा गया था। और मजे की बात तो यह है कि इस युद्ध में इंसानों की हार हुई थी। तो दोस्तों, यह युद्ध 1932 की एक घटना है जिसके बारे में आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आप, ताकि ऐसी रोचक जो घटनाओं के बारे में आपको मेरे चैनल पर सब कुछ दिखाई देगा। तो दोस्तों, है एक अजीबोगरीब बात, इंसान और पक्षियों के बीच में युद्ध। तो मैं हूं राजकुमार स्वामी, तो इसी विषय पर आज यानी आपको बता रहा हूं मैं। तो दोस्तों, यह घटना जो है प्रथम विश्व युद्ध के बाद में जब ऑस्ट्रेलिया के जो सरकार थी उसने कहा था कि जो भी सैनिक सेवानिवृत्त हुए हैं इनको जमीन दी जाए ताकि इनका पुनर्वास किया जाए। तो उन्होंने पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया के अंदर उनको जमीन दी थी। अब पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो जमीन इनको दी गई थी उसमें इन सैनिकों ने क्या किया कि इन्होंने खेती करना चालू कर दिया था, क्योंकि पहले सैनिक थे लेकिन अभी सेवानिवृत्त हो गए तो उन्होंने खेती करना चालू कर दिया। तो जब ये खेती करना चालू किए तो अचानक इनके सामने एक समस्या आ गई। और समस्या भी क्या थी, जो जंगली पक्षी थे यानी जंगली जानवर थे एमू। अब एमू यानी बहुत बड़े यानी पक्षी माने जाते हैं। तो अब इनका यानी उन पे हमला हो जाता, जैसे ही ये यानी खेती करते तो एमू जो हमला कर देते, पूरी फसलों को चौपट कर देते। अब थोड़े यानी महीनों तक तो उन्होंने देखा, लेकिन जब समस्या गंभीर हो गई तो सभी जो पूर्व सैनिक थे वो वहाँ की सरकार से मिलने के लिए गए। उनका एक प्रतिनिधिमंडल जाता है कि साहब यह समस्या है, तो वो रक्षा मंत्री से मिलते हैं और रक्षा मंत्री भी इस मामले को गंभीरता से देखते हुए उनके साथ में एक सैनिक टुकड़ी को machine gun, light machine gun के साथ में रवाना कर देते हैं कि आप इनसे, इन पक्षियों को दूर भगाइए। अब दोस्तों, सेना की जो टुकड़ी है वो यानी वहां पर पहुंच जाती है पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया। किससे युद्ध करने के लिए? एमू पक्षियों से युद्ध करने के लिए। अब जब सेना की टुकड़ी वहां पर पहुंचती है तो उसके बाद में 2 नवंबर 1932 का दिन था जब पहली बार जो है लगभग 50 एमू का एक झुंड था जो सेना ने देखा था। तो वो जैसे ही हमला करने के लिए खेतों पर आता है तो वो देखते हैं कि वहां पे सेना है, तो उनको एहसास हो जाता है, एमू पक्षियों को यह एहसास हो गया था कि उन पे हमला होने वाला है और वो तुरंत वहां से तितर बितर हो जाते हैं।
अब जो है वो भाग करके वहां से उस मशीन गन की रेंज से दूर हो गए। एमू पक्षी जो है बहुत ही बुद्धिमान पक्षी माने जाते हैं। उसके बाद में ठीक दो दिन बाद यानी चार नवंबर को फिर से हमला होता है, लेकिन इस बार जो पक्षियों का झुंड था वो लगभग संख्या में एक हजार पक्षी थे और वहां पर जो यानी बताया गया था कि लगभग बीस हजार पक्षी वहां पर एमू पक्षी थे जो हमला करने के लिए आते थे। तो अब की बार वाला जो झुंड था वो एक हजार पक्षियों का था। अब जब यह हमला करता है तो एमू पक्षियों की भी किस्मत अच्छी थी उस दिन, क्योंकि जब मशीन गन जो थी उनके पास में, सैनिकों के पास में, वो मशीन गन जाम हो जाती है। जैसे ही गोली चलाने लगते हैं मशीन गन जाम हो जाती है और जब तक मशीन गन सही होती है एमू पक्षी वहां से भाग खड़े होते हैं। सिर्फ चार या पांच पक्षी जो हैं वो वहां पे गोलियों से मारे जाते हैं, बाकी सब भाग जाते हैं। अब एमू पक्षियों की भी बारी थी, क्योंकि उनको पता था कि हमारे ऊपर हमला होगा, यहाँ पे सेना आई हुई है। तो उन्होंने भी क्या किया कि अपने झुंड बना लिए, अलग अलग समूहों में वो चलने लगे और सब समूहों में एक एक पहरेदार था एमू पक्षी जो ये आगे चलता था और ये बता देता था कि वहां पे सेना है, तो वो सतर्क कर देता था पीछे वाले झुंड को। तो वो सभी वहां से भाग जाते थे कि यहाँ पे इस साइड में सेना है, तो वो दूसरी साइड से यानी खेतों पर हमला कर देते थे। तो दोस्तों जब ये बात धीरे धीरे यानी छह दिन ये ऑपरेशन चला था, उसके बाद में जब यह बात धीरे धीरे मीडिया में लीक होने लगी, मीडिया से जनता में फैली, तो सरकार की आलोचना होने लगी। अब जब सरकार की आलोचना हुई तो सरकार ने जो है वापस जो है सेना को बुला लिया कि आप इन पे हमला नहीं करोगे। और ठीक उसके यानी लगभग 10 या 15 दिन बाद एमू पक्षी जोरदार हमला करते हैं उन पे। उनको पता चल गया था कि सेना तो चली गई, अब वो जो है उन खेतों पे जोरदार हमला करते हैं और जब वो जोरदार हमला करते हैं तो पूरी तबाही मचा देते हैं वहां पे। उसके बाद में वापस वो सरकार के पास जाते हैं, जो सैनिक होते हैं सेवानिवृत्त, तो वो जाकर के वापस ये कहते हैं कि साहब हमारे यहाँ पे अब की बार उससे भी बड़ा हमला हुआ है। तो सरकार कैसे भी यानी जनता की भावनाओं को देखते हुए भी वो वापस जो है सेना की टुकड़ी को वहां भेज देती है। लेकिन एमू पक्षी तो फिर भी यानी होशियार थे। अब वो क्या है कि मशीन गन से वो नहीं डरे और उनके बीच में जो युद्ध हुआ तो यानी बीस हजार एमू पक्षियों में से मात्र पचास एमू पक्षी यानी सरकार द्वारा जो हमला किया गया था सैनिकों द्वारा उसमें मारे गए थे। बाकी एक भी एमू पक्षी जो है ना तो घायल हुआ और ना ही उनके हाथ में आया। और आखिरकार में सैनिकों ने हार मान ली और वहां से वापस चले गए।
अब दोस्तों इसका जो यानी सैनिकों की जो टुकड़ी थी, इसके इंचार्ज थे मेजर मर्डिथ। तो मेजर मर्डिथ ने बाद में यह कहा था कि अगर मेरे पास एमू पक्षियों की एक डिवीजन होती तो मैं चाहता तो विश्व की किसी भी सबसे बड़ी सेना का यानी सामना कर सकता था। यानी एमू पक्षियों की जो रणनीति थी वो इतनी गजब की थी कि सेना को ही हार माननी पड़ी। और इस विश्व यानी जो युद्ध हुआ था एमू पक्षी और यानी इंसानों के बीच में, इसे एमू वार या the great emu war के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों आज का वीडियो मेरा आपको कैसा लगा जरूर बताएंगे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।